नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। अब लगभग ये स्थिति साफ हो चली है कि महाराष्ट्र में किसकी सरकार बनेगी। हम आपको बता दें कि महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा के चुनाव के लिए मतगणना आज सुबह कड़ी सुरक्षा के बीच शुरू हुई और जो रुझान सामने आ रहे हैं वो दिखा रहे हैं कि देश के सबसे अमीर राज्य महाराष्ट्र में एक बार फिर बीजेपी के नेतृत्व वाली महायुति की सरकार बनेगी। महाराष्ट्र में महायुति के जो परिणाम सामने आए हैं वो दिखा रहे हैं कि चमत्कार कर दिया इस गठबंधन ने। आप देखिए कि अभी मई जून में जब लोकसभा चुनाव हुए थे तब महायुति को बड़ा झटका लगा था। महायुति के नेता कुछ दिनों पहले तक लोकसभा चुनाव में हार के कारणों की समीक्षा करते नजर आ रहे थे, लेकिन अब जश्न में डूब गए हैं क्योंकि बहुमत ही इतना प्रचंड मिला है। हम आपको बता दें कि 288 सदस्यीय विधानसभा में जो अभी तक रुझान सामने आए हैं, जो परिणाम सामने आए हैं, वो दिखा रहा है कि महायुति एक सौ सत्तानवे सीटों पर बढ़त बनाए हुए है। और अगर हम बात करते हैं विपक्ष की, तो विपक्ष जो है वहां पर जो उसकी उम्मीदें थी वो धराशायी होती नजर आ रही हैं। ये दिखा रहा है कि महायुति अगर 200 पार कर देती है वहां पर, तो ये महाराष्ट्र के हाल के जो चुनाव परिणाम रहे हैं राज्य विधानसभा चुनाव के, उसमें ये एक ऐतिहासिक विजय कही जाएगी बीजेपी के नेतृत्व वाले महायुति की। और ये दिखा रहा है कि महायुति ने किस तरीके से एकजुट होकर चुनाव लड़ा और किस तरीके से जो विपक्षी गठबंधन है एमवीए, उसने बिखर कर चुनाव लड़ा। हालांकि नेता साथ दिख रहे थे लेकिन दिल साथ नहीं थे। हम आपको याद दिला दें कि किस तरीके से उम्मीदवारों का चयन को लेकर, सीट बंटवारे को लेकर अंतिम समय तक एमवीए में रस्साकशी चलती रही थी। शिवसेना यूबीटी के नेता ये बयान देते थे कि हम तो महाराष्ट्र के नेताओं से बात नहीं करेंगे, कांग्रेस के हम दिल्ली के नेताओं से बात करेंगे। दिल्ली के नेता फोन नहीं उठाते थे, ऐसा शिवसेना यूबीटी के नेताओं की तरफ से कहा जाता था। तो ये दिखा रहा था कि अंतिम समय में बार बार सब भागकर शरद पवार की शरण में जाते थे, शरद पवार कोई फार्मूला निकाल कर देते थे, तब आगे जाकर बात होती थी। और इस तरीके की भी खबरें थी कि वहां पर जो आपसी फाइट हो रही थी कि ठीक है कि गठबंधन में एमवीए ने मान लीजिए कि शिवसेना यूबीटी ने कोई उम्मीदवार उतारा है तो उसके खिलाफ एनसीपी शरद चंद्र पवार ने या कांग्रेस ने भी उम्मीदवार उतार दिया, तो आपस में बटा हुआ गठबंधन नजर आ रहा था। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो नारा दिया था कि बटेंगे तो कटेंगे, ये शायद महाराष्ट्र में लोगों को ये नारा काम कर गया है और हिंदुत्व की लहर दिख रही है। आप देखिए कि कुछ समय पहले वहां पर मराठा आरक्षण आंदोलन खड़ा हो गया था, उस आरक्षण आंदोलन का कोई असर नहीं आ, नजर नहीं आ रहा है। किसानों की नाराजगी की बात थी वहां पर, खासतौर पर प्याज के, कपास के किसानों की नाराजगी की बात थी, वो नाराजगी कहीं नजर नहीं आ रही है। एक तरफा जो मैंडेट है वो महायुति को दिखता मिलता दिख रहा है। मोदी लहर है महाराष्ट्र में, हिंदुत्व की लहर है महाराष्ट्र में, एक साथ वहां पर दिख रहा है। और एक चीज और नजर आ रही है कि अजीत पवार जो कि महायुति के साथ बने हुए हैं, उनको इसका लाभ मिल रहा है, क्योंकि महायुति के सरकार बने ऐसा महाराष्ट्र की जनता चाहती थी और वही जनादेश सामने आया है। तो ये दिखा रहा है कि महाराष्ट्र में महायुति को तो प्रचंड बहुमत मिला है, लेकिन जो एमवीए है उसको अब अपने हार के कारणों पर मंथन करना होगा। देखिए, हम जब आपसे बात कर रहे हैं तो 203 अब की बार 200 पार हो गया है महाराष्ट्र में। ये बहुत बड़ी कामयाबी है महायुति की, जो अब तक नहीं हो पाया था वो इस बार महायुति ने कर दिखाया है, बीजेपी ने कर दिखाया है। बीजेपी को लगातार आप देखिए कि तीसरी सबसे बड़ी जीत है। 2014 में जनता ने बीजेपी को सबसे बड़ा दल बनाया, 2019 में सबसे बड़ा दल बनाया और 2024 में भी सबसे बड़ा दल बनाया। अब सवाल उठता है कि बीजेपी क्योंकि सबसे बड़े दल के तौर पर 115 सीटें खुद बढ़त बनाए हुए है, तो क्या वो मुख्यमंत्री पद एकनाथ शिंदे को देगी? क्या बीजेपी फिर से समझौता करेगी? क्या देवेंद्र फडणवीस अब फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे? तो कई सारे सवाल हैं जिनके जवाब अगले कुछ घंटों में मिल जाएंगे, अगले कुछ दिनों में मिल जाएंगे। वैसे महाराष्ट्र की विधानसभा का कार्यकाल चूंकि खत्म होने ही वाला है एक आध दिन में, तो इसलिए महाराष्ट्र में सरकार जल्द से जल्द गठित करनी होगी, जो भी गठबंधन अंततः जीतता है। लेकिन महाराष्ट्र के जो नतीजे हैं उसने पूरे देश को चौंकाया है। वहीं झारखंड की बात करें तो झारखंड में देखिए बीजेपी ने बड़ी आक्रामक तरीके से चुनाव लड़ा। जो विपक्षी गठबंधन है वो बिखरा हुआ नजर आ रहा था, लेकिन फिर भी कह सकते हैं कि जो वहां पर अभी जो फिलहाल जो रुझान सामने आ रहे हैं, जो परिणाम सामने आ रहे हैं, वो दिखा रहे हैं कि आदिवासी क्षेत्रों में आरक्षण वाला जो मुद्दा था कि एक डर दिखाया गया कि ये बीजेपी अगर आती है तो आरक्षण खत्म कर देगी, आपकी ज़मीन छीन लेगी, ये डर कहीं ना कहीं अभी भी काम कर रहा है झारखंड में। इसीलिए शायद बीजेपी को अपेक्षा के अनुरूप परिणाम मिलते नहीं दिख रहे हैं। अब आपको बता दें कि जो रुझान सामने आ रहे हैं उसके मुताबिक जो NDA है वो सैंतीस सीटों पर बढ़त बनाए हुए हैं, जबकि इकतालीस पर वहां पर इंडिया गठबंधन यानी विपक्ष अभी भी बढ़त बनाए हुए है झारखंड में। तो झारखंड में कांटे की टक्कर है, त्रिशंकु विधानसभा की स्थिति बनती दिख रही है, लेकिन त्रिशंकु विधानसभा बनती है तो राज्य को बड़ा नुकसान होगा। जो जोड़ तोड़ की राजनीति है वो हमेशा राज्य में भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है, तो अगर गठबंधन की सरकार बनती है तो झारखंड के लिए मुश्किल एक नई खड़ी होगी। लेकिन आ, कुल मिलाकर देखें तो बीजेपी के लिए बल्ले बल्ले वाली बात है, क्योंकि महाराष्ट्र में उसकी अपेक्षा से भी ज़्यादा शानदार नतीजे आ रहे हैं। और 208, अभी इस समय जो आपसे बात करते करते देखिए हमने एक सौ सत्तानवे से शुरू किया था, बात करते करते 208 पे आंकड़ा पहुंच गया है। अगले कुछ घंटों में हो सकता है कि ये और ज़्यादा आगे चला जाए। बीजेपी 115 हमने बताया था आपको, 116 हो गई है वो। तो अगर हम एकनाथ शिंदे की नेतृत्व वाली शिवसेना की बात करें तो छप्पन सीटों पर बढ़त बनाए हुए और आप देखिए कि पचास इक्यावन विधायक एकनाथ शिंदे शिवसेना के तोड़कर लाए थे और लगभग उतने ही अपने दम पर जिता दिए। तो एकनाथ शिंदे को कमजोर नहीं समझना चाहिए। एकनाथ शिंदे को अगर शिवसेना प्रमुख उनको बनाया गया है, अगर चुनाव आयोग ने उनको चुनाव चिन्ह और पार्टी आ, आ, उनके उनके नाम सौंपी है तो इसमें कोई गलती नजर नहीं आती, क्योंकि उन्होंने अपने आप को साबित कर दिया है कि वो जितने विधायक लेकर आए थे उतने विधायक जिताने का दमखम भी रखते हैं। तो ये जो महाराष्ट्र के नतीजे हैं उसने कई संदेश दिए हैं, राजनीतिक संदेश दिए हैं। देश की राजनीति में एक बड़े परिवर्तन का भी ये एक समय है, क्योंकि बीजेपी लोकसभा चुनाव में स्पष्ट बहुमत हासिल करने से चूक गई थी, तो माना जा रहा था कि महाराष्ट्र और झारखंड में हार अगर उसकी होती है तो केंद्र की सत्ता के लिए खतरा हो सकता है। तो केंद्र की सत्ता के लिए अब कोई खतरा नहीं है, बल्कि केंद्र की सरकार मजबूत हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथ और ज़्यादा मजबूत हो गए हैं। जो विप जो उनके गठबंधन के सहयोगी हैं वो अब और मजबूती के साथ खड़े रहेंगे। और इसका असर अभी जो संसद का सत्र शुरू होने वाला है, शीतकालीन सत्र, उसमें भी दिखेगा। बीजेपी का जोश हाई होगा, NDA का जोश हाई होगा। तो महाराष्ट्र चुनाव ने कई सारे संकेत और संदेश दे दिए हैं। देखना होगा कि अंतिम नतीजे क्या होते हैं। फिलहाल मैं आपको फिर से बता दूं कि महाराष्ट्र की जहां तक बात है तो 209 पर इस समय महायुति यानी NDA जो कि बीजेपी के नेतृत्व वाला है वो बढ़त बनाए हुए है। अपने आप में बहुत बड़ी जीत है। और अगर बात करते हैं हम झारखंड की, तो झारखंड में विपक्ष एक विपक्ष कह सकते हैं या जो कह सकते हैं कि वहां पर जो इंडिया गठबंधन है, जो भी सत्तारूढ़ है, वो 41 पर और बीजेपी के नेतृत्व वाला गठबंधन है वो सैंतीस सीटों पर बढ़त बनाए हुए है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। अगले कुछ देर में आपके साथ फिर जुड़ेंगे, बताएंगे आपको ताजा अपडेट। तब तक आप देखते रहिए Prabhasakshi.
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।